आप भी अगर पंच का camo edition लेने जा रहे हैं तो दो मिनट के अंदर मैं आपको सारी details दे दूँगा camo edition के बारे में तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ ये सिर्फ आपको दो variants में available होगी adventure और accomplished variant में और normal variant से ये सिर्फ 15,000 रुपे जादा है 15,000 रुपीज जिसमें आपको नया color और नया interior मिल जाता है तो आप decide करिए कि आपको normal edition चाहिए ये वाला कि आपको थोड़ा different look चाहिए तो इसके बारे में मैं आपको बता दूँ ये दो variant में available होगी और इसका starting price की बात करें तो 6,85,000 रुपीज में ये extra room आपको available होगी और इसका अगर आप accomplished variant लेते हैं तो आपको 7,65,000 में मिल जाएगा extra room और इन दोनों ही variants में आपको customization pack का भी option आता है अगर आप rhythm pack लेते हैं तो आपको 7,20,000 रुपे का पड़ेगा extra room नॉर्मल से ये 35,000 रुपीज जादा है जिसमें आपको mainly 3 feature जादा मिल जाते हैं इसमें आपको 7 inches का touch screen मिल जाएगा reverse parking camera और 2 tweeter भी मिल जाएगे 4 speaker तो इसमें आते ही हैं और 2 tweeter आपको और मिल जाएगे तो ये basically इसमें आपको 3 चीज़े जादा मिल जाएगे 35,000 में और अगर आप इसका accomplished variant लेते हैं जो इसकी extra room price 7,65,000 है और dazzle pack अगर उसमें add करके लेंगे तो आपको 8,30,000 रुपे का पड़ेगा ये normal से 38,000 जादा है और जिसमें आपको basically 4 चीज़े मिल जाएगे 16 इंचेस के charcoal finish में alloy wheels, LED DRL, projector headlamp और black appillar और अब बात कर लेंटे कि normal variant से इस camo edition में अंतर कितना है 5 चीज़ें अंतर हैं मैं आपको बता देता हूँ पहली चीज़ है color का अंतर आपको जो exterior color मिलता है वो flowage green color मिल जाता है और दूसरा अगर आप इसमें customization pack लेते हैं तो उसमें आपको black alloy wheels मिल जाते हैं charcoal finish में और तीसरी चीज़ आपको moss coat मिल जाता है camo edition का fender पे और interior की बात करें तो इसमें आपको premium fabric seats मिल जाते हैं with camo interior के साथ और dashboard का design काफी अच्छा लगता है military green करतों का use किया गया है और मेरी तरफ से तो ये गाड़ी okay है अगर आप normal से camo edition लेने जा रहे हैं तो 15,000 रुपे का difference है मगर गाड़ी भी आपको different मिलती है